आज मैं आपको यह वाटर फांटेन बनाना सिखाऊंगी क्योंकि मेरे पास काफी कमेंट्स आ रहे थे कि आपने यह फांटेन गर पर कैसे बनाया तो यह बनाना काफी इजी है और इसको बनाने में कुछी समान की जरूरत होती है तो चलिए आज सीखते हैं कि वाटर फांटेन को घर पर कैसे बनाया फांटेन बनाने के लिए एक फाइबर का फ्लावर स््टेंड लिया जो में पास भर पे रखा बहता और एक यह प्लास्टिक का पट है जिसको मैं प्लांट लगाने के लिए लेकर आई थी पर जब मैंने इसको देखा तो मुझे आईडिया आया कि क्यों ना में इसका यहां पर इसको तसला बोलते हैं पर आपके यहां पता नहीं क्या कहते होंगे इसको मैंने पेंट करके पहले ही तेयार कर लिया है एक यह वाटर पंप है कुलर का छोटे वाला और एक पाइप और कुछ डेकोरेशन के लिए आर्टिफिशल फ्लावर है शंक है और कुछ क्लेशन पर एगंट करूँगी से चरपेंट कॉल्हां कोशन बनाने मी दिआ करूँगी सब्से पहले करिखना इस जरू ने फेल अलगा दीक्रणलने में एक आठीन बनाने में करूंगी सबसे पहले मैंने और इस पाइप को में इस स्टेंड के अंदा चाल दूँगी यह देखिए यहां से ही पाइप ऐसे निकल गाएगा और इसको यहां पे फिक्स करने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि इसको इसका स्वाट में गया है और अब हम इस पाइप को पम से अटेच कर देंगे इस तरह के से मैंने इस चप को पानी से फुल भर लिया है और आप चाहे तो इसकी जगा प्लास्टिक का टब भी ले सकते हो मेरे पास यह रखा था तो इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है अब मैं इसकी डेकोडेशन के लिए इसमें कुछ चीज़े डालूगी जैसे मैं इस पंप को ऐसे चिपाने के लिए इसमें इसमें प्लावर रख दूँगी और यह एक फ्रॉंग्स है इनको इसमें में डाल दूँगी कोई कमपलसरी नहीं है आप कुछ भी डाल सकते हैं और इसमें मैं एक शंकर रख दूँग्स हैं मेरे पास दो टटल दे तो इसलिए मैंने इनको भी डेकोरेशन का इससा बना दिया है और एक सीप में यहाँ पर रखूंगी कि वाटर का फ्लो जादा नहों और पानी बैलेंस में ही मीचे गिरें फ्रेंड्स अब यह फॉंटेन बनके तयार हो गया है और फॉंटेन में रखी सीप से गिरता हुआ पानी देखें कितना सुंदर दिखाई दे रहा है और मैंने इस फॉंटेन को अपनी बालकोनी के कॉर्णर में लगाया है है न कितना इजी बनाना फॉंटेन को फ्रेंड्स अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करके तो जरूर बताना थैंक यू